नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या कस्टमरी पेमेंट्स जो कि लड़की या लड़की के माता-पिता ने दी हैं लड़के को यानी कि हस्बैंड को या उसके फैमिली मेम्बर्स को, क्या वो दहेज की कैटेगरी में आती हैं, क्या वो डाउरी मानी जाएंगी। इसी तरह कई बार कुछ गिफ्ट दिए जाते हैं तो कोई ओकेजन पे दिए जाते हैं और ज़रूरी नहीं है कि वो मैरिज से रिलेटेड हों, लेकिन वो कोई ओकेजन आता है, मान लीजिए कि किसी कोई फंक्शन है, कोई सेरेमनी है, तो उसमें यदि कोई गिफ्ट दिया जाता है तो क्या वो कैटेगरी में आएगा दहेज की। इस वीडियो में हम यही जानेंगे और साथ ही मैं आपको इस पे एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट बताऊंगा जो कि आपको आने वाले टाइम में आपकी मदद करेगी। तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए ताकि आपको पता लगे कि कस्टमरी पेमेंट्स या गिफ्ट्स डाउरी में फॉल करते हैं कि नहीं करते हैं। दोस्तों, मैरिज के बाद बहुत सारे ऐसे फंक्शंस होते हैं जो कि जिसमें कि गिफ्ट्स का आदान प्रदान होता है। लड़की वाले या लड़की के परिवार वाले लड़कों लड़के को या लड़के के माता पिता को तरह तरह के गिफ्ट्स अलग अलग ओकेजन्स पे देते हैं। तो इस ये गिफ्ट्स क्या उस कैटेगरी में आएंगे? इस पे सबसे पहले मैं आपको एक जजमेंट बताऊंगा, Satvir Singh versus state of Punjab. ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है। इस जजमेंट के फैक्ट्स मैं आपको थोड़े से बता देता हूँ। देखिए, इसमें एक यंग मदर जो कि वाइफ थी, उसके दो बच्चे भी थे और वो ट्रेन के सामने कूद गई उन दोनों को लेकर के, ताकि वो अपनी जान भी दे दे और उनकी जो बच्चे हैं वो भी मर जाएं और उनकी जो भी मिजरीज थी, जो भी उनके दुख थे, वो ख़त्म हो जाएं। और ये वो इसलिए उसने किया क्योंकि उसको काफ़ी क्रूअल ट्रीटमेंट मिल रहा था अपने ससुराल से। लेकिन वो उसमें मरी नहीं, लेकिन वो एक ऐसे स्टेट में पहुंच गई जहां पे वो खुद कुछ भी नहीं कर पाती थी और वो एक बहुत ही दयनीय स्थिति में पहुंच गई क्योंकि उसको उससे काफ़ी इंजरी आई थी, लेकिन उसकी डेथ नहीं हुई थी। तो इस केस में हस्बैंड के ऊपर, फादर इन लॉ के ऊपर और मदर इन लॉ के ऊपर केस चला और उनकी कन्विक्शन भी हुई। आईपीसी के अलग अलग सेक्शंस में हुई, जिसमें कि 498 ए है जैसे, और 116 है, 304 बी है, इनके अंडर उनको सज़ा भी हुई। उन्होंने हाई कोर्ट में अपील करी, उसके बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में भी अपील करी। तो जब ये मैटर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा तो सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर दिया कि किसी भी तरह की कोई कस्टमरी पेमेंट्स यानी कि रीति रिवाज के हिसाब से जो पेमेंट्स दी गई हैं, या कोई गिफ्ट जो दिए गए हैं लड़की या लड़की की फैमिली के द्वारा हस्बैंड या उसकी फैमिली को, और वो किसी कनेक्शन में है, जैसे कि कोई ओकेजन है, कोई फंक्शन है, कोई बर्थ ऑफ द चाइल्ड है या कोई अदर सेरेमनीज हैं जो कि उस सोसाइटी में प्रेवलेंट है, तो अगर ये ऐसी चीज़ें हैं तो ऐसी कोई भी कस्टमरी पेमेंट्स या गिफ्ट्स वो डाउरी के एम्बिट में नहीं आएंगे। तो इसमें क्योंकि लड़की की डेथ भी नहीं हुई थी तो 304 बी हटा दिया गया था, और मोर ओवर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कह दिया था कि ये सब चीज़ें कस्टमरी पेमेंट्स या गिफ्ट क्योंकि डाउरी में नहीं आती हैं तो इसको हम डाउरी में इंक्लूड नहीं कर सकते। हालांकि उनकी 498 ए की सज़ा उनकी बरकरार रखी गई थी, बाकी जितनी भी सेक्शंस थे आईपीसी के जिसमें उनको सज़ा हुई थी वो उनके हटा दिए गए थे, लेकिन 498 में जो कन्विक्शन थी उनकी वो बरकरार रखी गई थी। लेकिन मेन पॉइंट हमारा इसमें समझने का है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कस्टमरी पेमेंट्स या गिफ्ट्स जो कि in connection with birth of the child हो या कोई अदर सेरेमनीज हो जो कि उस टाइम पे उनकी सोसाइटी में चल रही हो, तो अगर वो उसमें दी जाती हैं या ली जाती हैं तो ऐसी चीज़ें डाउरी में फॉल नहीं करेंगी। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट है। मैं आपको फिर दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, citation Satwinder Singh and others versus state of Punjab and another 2001 की जजमेंट है और साइटेशन भी है इसकी Supreme Court cases volume 8 page number 633। तो ये है आज की हमारी इम्पॉर्टेंट जजमेंट जो बताती है कि ऐसी कोई भी कस्टमरी पेमेंट्स या गिफ्ट्स डाउरी के एम्बिट में, दहेज की परिभाषा में वो नहीं आएंगे। और यदि आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स वीडियोस की मिलती रहें। तो अगली बारी हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।